हेलो दोस्तों, आज हम यहाँ पर बात करने वाले एक शेयर से रिलेटेड जिसका नाम है SG Mart Limited. S G Mart की बात करें तो सबसे पहले आपको डिस्क्लेमर देना चाहूँगा। डिस्क्लेमर क्या है कि यहाँ पर हमने अपने क्लाइंट को बता रखा है तो शायद बाइंग में नहीं है, बट स्टिल हमने यहाँ पर इन्फॉर्म करके रख रखा है दो तीन दिन चार दिन पहले, तो इस चीज़ को आपको थोड़ा सा ध्यान में रखना है, ठीक है। तो इस बेसिस पे ना बाइंग करना है ना सेल करना है, जस्ट मैं एक शेयर मुझे अच्छा लगा तो मैंने सोचा कि आपके साथ भी थोड़ा सा शेयर कर देना चाहिए। तो एस जी मार्ट करती क्या है, क्या इसका बिजनेस मॉडल है, वो सब चीज़ हम यहाँ पर देखेंगे, ठीक है। उससे पहले मैं हमेशा की तरह आपसे रिक्वेस्ट करूंगा, देखिए ये शेयर है स्मॉल कैप, पाँच हज़ार तीन सौ पचानवे करोड़ रुपए का मार्केट कैप है। तो हमारे चैनल का नाम भी है I am Smallcap Investor, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। हम स्मॉल कैप शेयर से रिलेटेड ही बातें करते हैं, वही ढूंढते हैं, वही इसी पे वही खाते हैं, वही पीते हैं, इस तरीके से यहाँ पर आप कह सकते हैं। तो I am Smallcap Investor channel को सब्सक्राइब, बेल आइकन को हिट, ऑल के नोटिफिकेशन को ऑन करें। बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन है नहीं, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करना है और चीज़ों को क्या करना है सीखना है। सीखने के लिए क्या करना है, वीडियो जाके देखनी है, एक से बढ़कर एक वीडियोज बनाई जा रही है, सिखाई जा रहा है। ओके, कैसे यहाँ पर आपको पता चलेगा जब बनाया जाता है और थोड़ा टाइम दिया जाता है तो यहाँ पर पैसे एक एक साल में दो दो तीन तीन गुना भी होते हुए नजर आए हैं। बट इस बेसिस पे हम मेरे किसी भी शेयर को आपको लेना नहीं है, आपको सिंपल सीखना है। सीखने के लिए और क्या कर सकते हैं, अगर आपको बारीकियां सीखनी है, यहाँ पर जब मैं दस मिनट की वीडियो बना रहा हूँ तो दस मिनट में मैं आपको थोड़ा बहुत ही सिखा पाता हूँ, ओके। बट उसके बीच की और क्रोनोलॉजी होती है कि शेयर यहाँ से ही क्यों भागेगा, यहाँ से ही क्यों गिरेगा, वो सब चीज़ आपको सीखना है, क्यों क्या कैसे के जवाब चाहिए। तो यहाँ पर देखिए कोर्स है basics to advance technical research, fundamental, कब लेना है, कब बेचना है, क्यों लेना है, क्यों बेचना है, ये सारे सवालों के जवाब आपको मिलेंगे। पच्चीस हजार रुपये का कोर्स है, थ्री मंथ्स की hand holding, strategy use in stock market, online notes, सब कुछ दिया जा रहा है। एक बार कोर्स कंप्लीट होती ही साथ इन नंबरों पे एक बस एक से डेढ़ साल का एक्सपीरियंस ले लीजिएगा कि किस चीज़ का जो मैं आपको पढ़ाया है वो, उसकी बैक टेस्टिंग करके देखिएगा, सीखिएगा, प्रैक्टिकल करिएगा, क्योंकि क्लास जब क्लास होगी तो क्लास में मैं भी प्रैक्टिकल ही दिखाऊंगा और प्रैक्टिकल ही आपसे करवाऊंगा भी ड्यूरिंग द क्लास. बट आपको फिर भी एक साल का एक्सपीरियंस तो लगेगा ही, क्योंकि आप सोचोगे तुरंत ही कोर्स करके कोई भी यहाँ पर आप आ, अमीर बन जाओगे तो ऐसा नहीं होने वाला, बट आपको मेहनत करनी पड़ेगी। साथ में double eight six zero five four zero five zero one eight one six nine two six one zero three seven दोनों नंबरों को सेव कर लीजिए। बेसिक्स टू एडवांस ये पूरा कोर्स है, कोर्स कर सकते हैं। अगर साथ में काम करना है तो इन्हीं नंबरों पे कांटेक्ट करके साथ में काम भी कर सकते हैं। एक बार काम करके देखिए, आपको सब कुछ अपने आप ही पता चलता हुआ भी नजर आएगा। और कोई भी शेयर को बेबी स्टेज में कैसे पकड़ना है, वो भी छोटे-छोटे जो कि अच्छा खासा पैसा बना सकते हैं, ठीक है, वो हम यहाँ पर बताते हुए भी नजर आ सकते हैं, तो आप कांटेक्ट कर सकते हो। तो एस जी मार्ट की बात करें तो यहाँ पर देखिए 1985 में Kitchen Renewable Limited is primary engage in renewable energy business में काम करती हुई नजर आती है। किस में काम कर रही है? RENEWABLE ENERGY business, और यही चलता हुआ नजर आ रहा है, ठीक है। शेयर की बात करना चाहूंगा और जा-, जानना चाहूंगा तो एक बार इनकी वेबसाइट पर विजिट कर लीजिए, आपको पूरा का पूरा आइडिया लगता हुआ नजर आएगा। यहाँ देखिए सोलर एनर्जी, विंड एनर्जी, इसमें ये कंपनी काम करती हुई नजर आती है। इनकी अचीवमेंट की बात करें तो यहाँ पर आप इनके अचीवमेंट के बारे में यहाँ पर पढ़ सकते हैं। कंपनी के बारे में और भी कुछ जानना है तो यहाँ पर और भी बहुत सारी चीज़ें हैं जो यहाँ पर आप जा सकते हैं, ठीक है। जाके इनके प्रोजेक्ट, इनके आ, सब चीज़ के बारे में आप यहाँ पर देख सकते हैं कि इनके ऑनगोइंग प्रोजेक्ट क्या है, अपकमिंग प्रोजेक्ट क्या है और कंपनी यहाँ पर क्या कर चुकी है वो भी यहाँ पर समझ आएगा। बात करें कंपनी की तो देखिए स्मॉल कैप शेयर है, पाँच हज़ार तीन सौ पचानवे करोड़ रुपए का शेयर है, सॉरी मार्केट कैप है। जब मैं इसकी बात करूं कि स्मॉल कैप, तो स्मॉल कैप में हमेशा याद रखिएगा कि जब शेयर भाग रहा है तो अच्छे खासे रिटर्न देता हुआ नजर आएगा कि उनतालीस रुपए वाला शेयर कितने में पहुंच गया, सात सौ रुपये में पहुंच गया। बट जब मैं बात कर रहा हूं कि ऐसे ही शेयर गिरता हुआ भी नजर आता है कि दो हज़ार पाँच में तीस पैसे का शेयर था, आपको लगेगा कि तीस पैसे का शेयर सात सौ, बट याद रखिए कि इसने दो हज़ार पाँच से लेके अभी तक की अगर हम बात करें दो हज़ार तेईस तक कुछ भी काम करके नहीं दिखाया था। पैसे बने थे, ऑब्वियसली बात है, अच्छे खासे पैसे बने थे यहाँ तक भी। और बिल्कुल ही बात करूँ तो बिल्कुल आ, ऐसा चलता हुआ नजर आया था कि यहाँ पर कोई उम्मीद ही नहीं थी। बट जो ये रैली है ना, ये रैली क्यों हुई है वो उसका भी जवाब देता हुआ नजर आऊंगा और आपको समझाता हुआ नजर आऊंगा। तो आप यहाँ पर बातें करने वाले हैं, जानेंगे वो और भी चीज। तो इस चीज को याद रखिएगा कि टाइम लेते हैं काफी सारी चीजें, और RENEWABLE RENEWABLE की बात हो रही है, इस वजह से भी ये शेयर बहुत ज्यादा यहाँ पर चल चुका है। तो यहाँ पर देखिए इंडस्ट्री का पी तैंतीस का है, इसका पी एटी एट का है, तो बहुत ज्यादा महंगा नजर आता है। इस चीज को भी थोड़ा सा दिमाग में रखिएगा। मैं अब इसमें क्या होगा, देखिए जब कंपनी अगर अच्छा काम कर रही है, ठीक है, महंगा सस्ता कुछ नहीं होता, तो कहीं ना कहीं आ, अगर अच्छा काम चल रहा होगा तो यहाँ पर ये शेयर 88 का जो पी है, ठीक है, थोड़ा टाइम ले सकता है, बट उस अच्छा खासा रिटर्न दे सकता है। बट अगर यही पी कम होता तो उसमें क्या रहता, आपको एक्सपेंड करने का मौका मिलता। आठ के पी को 88 का पहुंचेगा तो आपके पैसे बनते हुए नजर आते हैं। बट 88 से अगर आ, और यहाँ पर ऊपर जाएगा तो महंगा होता जाएगा। तो एक जो बात करते हैं इंट्रिंसिक वैल्यू, जो बात करते हैं यहाँ पर कि कंपनी की जो रियल शेयर की वैल्यू है वो सब चीज़ डिपेंड करती है। तो आप डीप में पी के बारे में पढ़ेंगे तो आपको वो चीज़ें समझ में आएगी। फेस वैल्यू की बात करें, एक की फेस वैल्यू है, डिविडेंड कंपनी देती नहीं है, आर ओ सी आर ओ ई ठीक ठाक नहीं है, ठीक है। इंट्रिंसिक वैल्यू की बात करें दो सौ इकतीस का यहाँ पर दिखाई दे रहा है, उससे ऊपर शेयर चल रहा है, ठीक है। यहाँ पर आप देखेंगे सेल्स ग्रोथ, तो कंपनी की सेल्स ग्रोथ एक लाख इकहत्तर हजार आठ सौ इक्यासी परसेंट की सेल्स ग्रोथ हुई है। तो यही सब चीज मैं आपको बताने वाला हूँ। अभी आप देखेंगे तो यहाँ पर क्वार्टरली रिजल्ट्स, तो आपको पता चलेगा कंपनी सालों से कोई काम ही नहीं कर रही, ठीक है। आपको पता चलेगा कंपनी का यहाँ पर परफॉर्मेंस ही आप देखोगे आठ दस क्वार्टर का जीरो है, ठीक है, नील बट्टा सन्नाटा है। बट एक साथ ही कंपनी के जो शेयर है सेल्स आनी शुरू हो जाती है जून 2023 से एक सौ इक्यावन करोड़, फिर 500 करोड़, फिर 700 करोड़, फिर 1200 करोड़, ठीक है। अभी भी जो रिजल्ट आया तो 1200 करोड़ के आसपास की सेल्स होती हुई नजर आई। कंपनी यहाँ पर हाईएस्ट एवर प्रॉफिट कर जनरेट करती हुई नजर आई, मार्जिन अच्छे आते हुए दिखाई दिए। तो ऐसा क्या होता हुआ नजर आया वो भी आपको पढ़ने की जरूरत पड़ेगी। और दूसरा यहाँ पर जैसे कि मैंने बताया कि यहाँ से लेके शेयर और अच्छा खासा भागा, तो इसके पीछे की वजह क्या थी? इसके पीछे की वजह यही है कि कंपनी ने एक साथ ही अच्छी खासी सेल्स दिखानी शुरू कर दी, तो इसलिए शेयर में वो चीज़ें अप्रिशिएट होती हुई नजर आई।
अब बात करते हैं कंपनी के ईयरली परफॉर्मेंस की, तो जैसे कि मैंने बात करा कि 2013 से तो कोई नहीं, बट 2024 में अच्छी खासी इनकी सेल्स आती हुई दिखाई दी है, अच्छा खासा प्रॉफिट आता हुआ दिखाई दिया है, इस वजह से शेयर यहाँ पर चार चाँद लगते हुए दिखाई दिए, वही रिजर्व्स बढ़ गए हैं, ठीक है। कंपनी की बॉरोइंग थोड़ी बहुत यहाँ पर बढ़ी है, 17 करोड़ रुपए वर्किंग प्रोग्रेस में भी लगा दिए, कंपनी के पास अच्छा खासा कैश भी होता हुआ नजर आया, ठीक है ना। तो ये क्या दिखाई दे रहा है, यहाँ पर पॉजिटिविटी दिखाई देती है, पॉजिटिव कैश फ्लोज दिखाई दे रहे हैं कंपनी के प्रमोटर्स, बट यहाँ पर निकल रहे हैं, उस चीज को भी ध्यान में रखना है कि 74% थे, ठीक है, 74 से यहाँ पर 2021 में उन्होंने 94 कर लिया। 94 क्यों कर लिया, शायद इन्हें पता चल गई थी कि यहाँ पर कुछ ना कुछ ऑर्डर आने वाले हैं, ठीक है। फिर उसके बाद 94 से थोड़ा थोड़ा धीरे धीरे करके इन्होंने बेचना शुरू किया, ठीक है, क्योंकि शेयर जहाँ पर कुछ काफी सालों से नहीं चल रहा था, एक साथ ही चल गया, तो इन्होंने प्रॉफिट बुक करना सही समझा। फिर 75% जो कि सेबी का रूल है वहां तक लेके आए, और पिछले दो क्वार्टर से यहाँ पर बेचते हुए नजर आ रहे हैं, 75 से 53, 53 से 52 करते हुए नजर आ रहे हैं। तो वो चीजें भी आपको ध्यान में रखनी है, ऐसा ना हो कि कंपनी, देखिए हिस्ट्री देखोगे तो आपको समझ में आएगा कि कंपनी ने काफी सालों से कोई काम नहीं किया है। अगर कुछ ऐसा दोबारा से आता है तो शेयर गिरेगा तो गिरेगा ही, प्लस में यहाँ पर आपके जो पैसे हैं ना उन्हें भी जीरो के तरह ही मान के चलिए कि जीरो भी कर सकता है, तो थोड़ा सा ध्यान से रखना है। बट कंपनी ने इस बार अच्छा खासा काम किया है, उस चीज को भी यहाँ पर भुलाना नहीं है। हो सकता है कि आगे चल के भी ऐसे ही काम करे और ऐसे ही काम करता है, तो यही शेयर जो यहाँ पर 400 पे चल रहा है तो शायद 4000 तक भी पहुंच जाए तो कोई बड़ी बात नहीं होगी। तो वो सब चीज को भी आपको यहाँ पर देखना पड़ेगा, क्योंकि यहाँ पर आप देखेंगे ना सेल्स ग्रोथ एक लाख इकहत्तर हजार परसेंट की यहाँ पर सेल्स ग्रोथ हुई है, तो वो ग्रोथ यही है, देख रहे हो ना आप क्या ग्रोथ हुई है। तो वो चीजें भी यहाँ पर ध्यान में रखनी है। डिविडेंड की बात करें, कंपनी छोटा मोटा डिविडेंड दे रही है 2021 से, स्प्लिट भी दे रही है, बोनस भी दे रही है, ठीक है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं बोनस भी यहाँ पर वन रेशो वन का यहाँ पर होता हुआ दिखाई दिया, तब जाके शेयर का प्राइस 400 चल रहा है और 600 तक मतलब 1200-1300 के भाव पे शेयर यहाँ पर ट्रेड किया करता था। तो वो चीजें भी आपको ध्यान में रखनी है। तो यहाँ पर देखिए एफ आईज ने इस पर्टिकुलर क्वार्टर में हिस्सेदारी बढ़ाई है, ये भी एक पॉजिटिव चीज है, बट डी आईज ने सब कुछ यहाँ पर बेच दिया है, इसे भी ध्यान रखना। पब्लिक की होल्डिंग लगातार बढ़ रही है, और मैं हमेशा कहता हूँ पब्लिक की होल्डिंग अगर लगातार बढ़ रही है तो कुछ ना कुछ आपको सस्पिशियस हमेशा रखना पड़ेगा अपने दिमाग में। यहाँ पर देखिए कुछ लोग थे जिनके 18-13% की होल्डिंग थी, वो यहाँ पर 1% पैसे कमा के यहाँ पर निकल चुके हैं। तो इस चीज को भी थोड़ा सा ध्यान में रखना है। किसी ने वीडियो बना दी, किसी ने आपको बता दिया, तो ऐसा नहीं है कि आपने आंख बंद करके ले लिया, ठीक है ना, फिर आप उसे ही गाली देते रहोगे। क्यों? क्योंकि आपने उसकी इन डेप्थ स्टडी करी नहीं, आपने वो चीजें नहीं समझी जो चीज मैं आपको अभी वीडियो में बता रहा हूँ। आपको प्रॉज भी बता रहा हूँ, आपको कॉन्स भी बता रहा हूँ कि यहाँ पर ये चीज भी हो सकती है, और अगर ऐसा हुआ तो ऐसा हो सकता है, और अगर ऐसा हुआ तो ऐसा हो सकता है। तो उसके लिए ऐसे वैसे के लिए आपको क्या रहना है, हमेशा तैयार रहना है। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर चीजें यहाँ पर चलती नजर आती है, बल्क डील हो रही है, कुछ लोग बेच रहे हैं, कुछ लोग खरीद रहे हैं, वो सब चीजें यहाँ पर चल रही है। एस जी मार्ट शेयर का नाम है। बात करेंगे चार्ट से रिलेटेड क्या नजर आता है।
बट उससे पहले हमेशा की तरह रिक्वेस्ट है, I am Smallcap Investor channel को सब्सक्राइब, बेल आइकन को हिट, ऑल के नोटिफिकेशन को ऑन करें, वीडियोस को जाके देखिए, सीखिए, रिपीट करके के देखिए और इन नंबरों को नोट करके यहाँ पर काम कर सकते हैं साथ में और पैसा यहाँ पर बना सकते हैं। और यहाँ पर कोर्स को करना है, ठीक है ना, और सीखना है कि ये स्टॉक्स मैं कहाँ से लेके आया, किस तरीके से यहाँ पर स्टडी चलती है और कैसे मैं यहाँ पर अलग-अलग स्मॉल कैप स्टॉक्स लेके आता रहता हूँ, वो सब चीज़ सीखना है। शेयर क्यों भागता है, गिरता है, तो इन्हीं नंबरों पे कांटेक्ट करके कोर्स भी कर सकते हैं। कम भाव पे आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है। अब बात करते हैं यहाँ पर एस जी मार्ट की। तो जैसे कि हमने चार्ट देखा था कि शेयर 2005 से लिस्टेड है और किस पैसे का था और कहाँ से कहाँ पहुँचता हुआ नजर आया। जब भागता है तो अपर सर्किट में चलता है, जब गिरता है तो लोअर सर्किट में चलता है। उस चीज को भी ध्यान में रखना है। ऑपरेटर है मोस्टली यहाँ पर, ठीक है, तो इस चीज को दिमाग से निकालना नहीं है। और अगर काम कर भी रहे हो तो एक स्टिक स्टॉप लॉस बताऊंगा चार सौ साठ रुपए के आसपास का, चार सौ उनसठ रुपए लगा लीजिए, अट्ठावन रुपए लगा लीजिए, चार सौ। ये स्टॉप लॉस हमेशा याद रखिएगा। अगर इसके नीचे चीजें गिरती है तो सबसे पहले ये है चार सौ उनतालीस, और अगर चार सौ उनतालीस के नीचे भी गिरती है तो याद रखिएगा कि ये शेयर इसके नीचे भी और भी आता हुआ दिखाई दे सकता है। तो हमेशा सब चीजों को अपने दिमाग में रखना और उसके हिसाब से आपको क्या करना है, काम करना है। और अभी क्या दिखाई दे रहा है कि जिस तरीके की कंपनी के रिजल्ट आए हैं, ठीक है ना, हो सकता है कि ये शेयर दोबारा छह सौ बयालीस रुपए तक जाता हुआ दिखाई दे सकता है। और जो कि यहाँ पर टारगेट कितने हो गए, लगभग इकतीस परसेंट और भी ज्यादा जाता हुआ दिखाई दे सकता है। तो एग्जैक्टली करना क्या चाहिए, अब अब बात कर लेते हैं उसकी। तो देखिए कंपनी का पास्ट परफॉर्मेंस ठीक नहीं है, ठीक है ना, तो बेफालतू का रिस्क, और वो भी यहाँ पर तीस पैंतीस परसेंट के लिए। और अगर बात करें तो और भी ज़्यादा जा सकता है, ठीक है ना, डबल भी हो सकता है, ट्रिपल भी हो सकता है, बट बेफालतू का रिस्क लेने से बेहतर है कि चीज़ों को थोड़ा सा पेशेंस के साथ देखा जाए, समझा जाए, ठीक है ना, महंगी चीज़ खरीदी जाए, कोई परेशानी नहीं है, बट वहाँ से पैसा बनना चाहिए, ठीक है। ऐसा नहीं है कि आपने पैसे खरीद लिए और यहाँ पर कुछ भी नहीं हो रहा, क्योंकि अट्ठासी का पी है और कुछ सस्पिशियस मुझे यहाँ पर नजर भी आता है, तो आंख बंद करके पैसा नहीं लगाने है। बेशक से पैसे कितने भी, ये शेयर कितना भी बन जाए उसका फिर गम नहीं करना है। दूसरे शेयर की तरफ जहाँ पर अच्छी कंपनी है, जहाँ पर परफॉर्मेंस दिखाई देता है कि कंपनी ने परफॉर्मेंस किया, बेशक कम ज़्यादा होता रहता है, वो तो हर कंपनी का एक फेज होता है, एक साइकिल होती है, बट कंपनी का अच्छा खासा काम हो ऐसा दिखाई देना है। तो बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन है नहीं, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करना है, चीज़ों को सीखना है, सीखेंगे तो पैसा अपने आप बनेगा, आज नहीं तो कल बनेगा। इन नंबरों को नोट करना है और नोट करके यहाँ पर काम करना है, लाइक कमेंट शेयर करना है। Thank you so much, God bless.